स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास जिसमें हम आगे बढ़ाएंगे मैथ्स का topic problem on Trains. So students, problem on Trains में हम फर्स्ट टाइप के क्वेश्चंस ऑलरेडी कर चुके हैं जिसपे मैंने पिछली वीडियो बनाई थी। सो आई होप आपने वो वीडियो अच्छे से देख ली है और इसके बेसिक कॉन्सेप्ट और इंट्रोडक्शन का पार्ट भी देखा है। सो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में मैं आपके लिए लेके आया हूं Type 2 के क्वेश्चंस जिसमें ट्रेन एक ऐसी चीज को क्रॉस करेगी जो कि खुद चल रही होगी। तो मूविंग ऑब्जेक्ट को क्रॉस करेगी Trains, उस पर कुछ क्वेश्चंस करते हैं। अब जो मूविंग ऑब्जेक्ट है वो कैसा भी हो सकता है, वो एक पर्सन भी हो सकता है, एक आदमी भी हो सकता है और दूसरी ट्रेन भी हो सकती है। मोस्टली दो ही चीजें होती हैं जो मूव करती हैं। सो स्टूडेंट्स, आइए देखते हैं जब ट्रेन एक मूविंग ऑब्जेक्ट को क्रॉस करती है तो उसके क्वेश्चंस कैसे करते हैं। सो, सबसे पहला क्वेश्चन मैंने यहां पे लिखा है, two Trains 121 metre and 99 metre in length are running in opposite direction at the speed of 40 kilometer per hour and 32 kilometer per hour respectively. In what time will they cross each other? So students, यहां पर डिस्टेंस और स्पीड तो आपको दी हुई है, आपसे टाइम पूछ लिया। अब मुझे पता है कि एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है टाइम का, जो कि मैं पुट करूंगा यहां पे, जिसको बोलते हैं डिस्टेंस अपॉन स्पीड। यही फॉर्मूला होता है। लेकिन मुझे कुछ अरेंजमेंट करने होंगे, मुझे ये देखना होगा कि डिस्टेंस की जगह क्या पुट करना है, स्पीड की जगह क्या पुट करना है, और क्या मैंने गोल्डन रूल अप्लाई किया या नहीं किया। तो ये सारी चीजें भी तो देखनी है। तो बड़े सिंपल तरीके से देखते हैं स्टूडेंट्स। देखिए, सबसे पहले डिस्टेंस के बारे में सोचते हैं। तो डिस्टेंस जब भी सोचते हैं, मैंने आपको बताया था कि कभी भी माइनस में नहीं होता है और हमेशा प्लस में होता है, ये चीज पता है। और डिस्टेंस में सिर्फ चीजों की लंबाई के बारे में बात होती है, उनकी स्पीड वगैरह के बारे में बात नहीं होती है कि वो कितनी स्पीड से चल रहे हैं, ठीक है ना। तो डिस्टेंस कैसे आएगा, सिर्फ और सिर्फ लंबाई के बारे में बात होगी। अब यहां पे स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं कि दोनों ट्रेन एक दूसरे को क्रॉस कर रही है। तो मैंने बताया था कि जब भी दोनों में जो एक दूसरे को क्रॉस कर रही है, दोनों ऑब्जेक्ट में कुछ लंबाई होगी, तो डिस्टेंस निकालने के लिए उन दोनों ऑब्जेक्ट की लंबाई को प्लस कर दिया जाएगा। हमेशा प्लस होता है, याद रखना, ठीक है। अब जिसकी लंबाई है ही नहीं, जैसे आदमी, उसकी लंबाई ट्रेन के सामने तो कुछ नहीं है, तो उसमें हम क्या प्लस करेंगे, तो उसमें आदमी को जीरो मान लिया जाता है। लेकिन फिलहाल यहाँ पे दो Trains का क्वेश्चन है, तो स्टूडेंट्स डिस्टेंस की जगह तो मुझे पता है यहाँ पे 121 मीटर प्लस 99 मीटर, जो कि मुझे दिया हुआ है क्वेश्चन में, इन दोनों Trains की लंबाई को ऐड करके आ जाएगा 210 मीटर, 220, सॉरी 220 लिखिएगा। सो 220 तो मैं डिस्टेंस की जगह पुट कर दूंगा।
इतना क्लियर? चलो अब अगली चीज को देखते हैं, स्पीड। स्पीड स्टूडेंट्स यहां पर दो दी हुई है और दोनों ही चीजें चल रही हैं, तो दोनों का ही कुछ ना कुछ होगा, है ना, एक चीज तो चल नहीं रही इसमें। तो जब दोनों चीजें चलती हैं तो स्पीड जो है स्टूडेंट्स या तो प्लस होती है या माइनस होती है। स्पीड में ऐसा नहीं है कि प्लस ही होगी हमेशा, वो माइनस भी हो सकती है। और मैंने क्या फंडा बताया था इसका, देखिए स्टूडेंट्स, ऑपोजिट डायरेक्शन में जब भी होगा तो स्पीड जो होती है वो प्लस हो जाती है। ऑपोजिट डायरेक्शन में स्पीड प्लस होती है। इसको है ना आपको याद करने की जरूरत नहीं है, कभी इमेजिन करके देखना। मान लेते हैं एक ट्रेन में आप जा रहे हो ऑलरेडी और दूसरे ट्रैक पे एक और ट्रेन निकलती है और जो कि आपके बिल्कुल सामने से निकली है, ऐसे क्रॉस कर रही है ऑपोजिट डायरेक्शन में, तो आपको क्या लगता है, बहुत तेज जा रही है, है ना, देखने में लगता है ना बहुत तेज। अब वहीं दूसरी सिचुएशन लो कि आप ट्रेन में बैठे हो और जो दूसरी ट्रेन है, मान लेते हैं आपकी ट्रेन इस डायरेक्शन में जा रही है तो दूसरी ट्रेन भी इसी डायरेक्शन में जा रही है, तो आप देखोगे ये तो धीरे धीरे आगे जा रही है, भले ही वो कितनी भी तेज चल रही होगी लेकिन आपको लगेगा कि उतनी तेज नहीं चल रही जितनी अगर ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रही होती तो तेज चलती। बात क्लियर है ना? तो स्टूडेंट्स जब ऑपोजिट डायरेक्शन वाली ट्रेन एकदम झट से निकल जाती है, पलक झपकते ही निकल जाती है, तो जाहिर सी बात है उसकी स्पीड तेज रही होगी। और ये ऐसा क्यों होता है? क्योंकि हमारी स्पीड और उसकी स्पीड जो है वो प्लस हो गई है, दोनों जुड़ गए हैं, इसीलिए स्पीड जो है वो ज्यादा दिखाई देती है। तो स्टूडेंट्स इसीलिए दोनों की जो स्पीड आपको दी हुई है इसमें प्लस होगी, ऑपोजिट डायरेक्शन का केस है, ठीक है। तो स्पीड निकालते समय आपको इसका ध्यान रखना है। सो क्या आ गया स्टूडेंट्स, 72 किलोमीटर पर आवर। इतना क्लियर? दो चीजें तो मेरे को पता लग गई कि क्या-क्या पुट करना है, टाइम तो मुझे निकालना ही है, तो ये दोनों चीजें मैं पुट कर सकता हूं। लेकिन क्या हमने गोल्डन रूल अप्लाई किया और क्या हमने चेक भी किया कि गोल्डन रूल अप्लाई हो सकता है या नहीं? तो गोल्डन रूल तो हालांकि हर क्वेश्चन में अप्लाई होता है, लेकिन हमने यहां पे अभी अप्लाई नहीं किया है। देखिए एक बार, डिस्टेंस जो है वो मीटर में दिया है। मीटर क्यों? क्योंकि दोनों Trains की लेंथ जो है वो मीटर में होगी। ट्रेन की लेंथ हमेशा मीटर में ही होती है, किलोमीटर में इतनी लंबी कोई ट्रेन नहीं होती कि एक किलोमीटर तक जा रही है, ठीक है, तो मीटर में होगी। और स्पीड जो निकली है वो किलोमीटर पर आवर में, क्योंकि क्वेश्चन में किलोमीटर पर आवर में दी हुई है। तो क्या ये सही है? नहीं, बिल्कुल सही नहीं है। यहां पर मीटर है, यहां किलोमीटर है, तो इसका मतलब मैं स्पीड को चेंज कर लेता हूं। सो स्पीड को चेंज करने के लिए स्टूडेंट्स 72 जो है वो स्पीड है, इसको चेंज करने के लिए मीटर पर सेकंड में फाइव अपॉन एटीन कर देंगे। सो हम देख पा रहे हैं कि ये दोनों 9 से कट रहे हैं, 9 8 होता है और 9 2, अच्छा 18 से भी कट रहे हैं, चलिए अच्छी बात है, 4 हो गया। तो यहाँ पे 4 5 20, 20 मीटर पर सेकेंड की स्पीड आ गई है। अब इन दोनों वैल्यूज को आप फॉर्मूले में पुट कर सकते हो, तो कर देते हैं जल्दी से। डिस्टेंस क्या है 220 मीटर्स, स्पीड क्या है 20 मीटर पर सेकेंड, दोनों को डिवाइड करो, ये लो 0 से 0 गया और यहाँ पे 11, क्या आया टाइम। टाइम के पीछे क्या लगाएंगे?
ग्यारह घंटे लगा दूं, ग्यारह घंटे में क्रॉस किया, ऐसा तो कभी नहीं होगा ना। ग्यारह घंटे में कोई ट्रेन क्रॉस कर रही है, ग्यारह घंटे में तो हम लोग जहां हमको जाना होता है वहां पहुंच जाते हैं। क्लियर? तो यहां पर वही बात आ गई कि जो मसाले डालोगे वैसी सब्जी बनेगी। तो ये लो, ये दो मसाले मैंने डाले थे, तो यहाँ पे ये, ये जो मसाला है ये निखर के आएगा, ये उभर के आएगा और यहाँ पे हमको इसका टेस्ट आएगा। सेकंड, क्लियर? तो इस तरह से आपको स्टूडेंट्स करने हैं जब दो Trains एक दूसरे को क्रॉस कर रही हैं। अच्छा, यहीं पे आपको बता देता हूं कि अगर यहां पे सेम डायरेक्शन होता, सेम डायरेक्शन होता तो क्या करते स्टूडेंट्स, उसका भी आंसर यहीं पे निकाल लेते हैं ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। चलिए ठीक है, तो उसका भी यहीं पे निकाल देता हूं। अब जाहिर सी बात है, अगर सेम डायरेक्शन होती तो स्पीड जो है वो मैं क्या कर देता, माइनस करता। देखिए स्टूडेंट ध्यान से समझना, डिस्टेंस तो उतना ही रहता, डिस्टेंस कभी माइनस मत करना, ठीक है। स्पीड जो है माइनस होती तो यहाँ पे 40 माइनस थर्टी टू करता, तो ये आ गया 8, तो 8 किलोमीटर पर आवर आया है। क्या है, 8 किलोमीटर पर आवर। अच्छा, अब 8 को मुझे मीटर पर सेकंड में भी चेंज करना होगा, तो ये हो गया फाइव अपॉन एटीन, तो इसको हम 2 से काट देते हैं तो फोर अपॉन नाइन, तो twenty upon nine metre per second उस समय की स्पीड होती है। इतना क्लियर? ठीक है। अब मैं क्या करने वाला हूं, बिल्कुल उसी तरह यहां पे पुट कर देता हूं। तो देखो डिस्टेंस, डिस्टेंस तो 220 ही रहेगा। अच्छा, कंफ्यूज ना होने के लिए मैं क्या कर सकता हूं, यहां पे इसको ऐसे ना लिख के डिवाइड का निशान लगा दूं, बिल्कुल लगा सकते हैं। स्पीड क्या है, ट्वेंटी अपॉन नाइन, इसको सॉल्व कर देते हैं। Two twenty multiply by nine upon twenty, काट दो इसको, इलेवन, इलेवन मल्टीप्लाई बाय नाइन हो गया नाइनटी नाइन सेकेंड्स। तो देखो क्या नजर आ रहा है यहां पे, अगर एक ही दिशा में आप जब यहां पे जा रहे हो और ट्रेन पड़ोस से निकल रही है तो कितना ज्यादा टाइम लगा दिया, 99 सेकेंड्स। और 99 सेकेंड्स क्यों लगाया, क्योंकि स्पीड जो थी वो माइनस हुई है, धीरे धीरे जा रही थी ना वो ट्रेन। मैंने आपको एग्जांपल दिया था, धीरे धीरे जाएगी तो क्या होगा, स्पीड कम हो जाएगी और टाइम ज्यादा हो जाएगा, क्योंकि स्पीड और टाइम एक दूसरे के बिल्कुल अपोजिट चलते हैं। क्लियर? तो एक ही क्वेश्चन में मैंने आपको दोनों तरीके समझा दिए। आप क्या करो स्टूडेंट्स, एक क्वेश्चन ये लिख लेना और ये वाले क्वेश्चन में बस स्पीड को यहां पर सेम डायरेक्शन करके एक और क्वेश्चन लिख के आप उसको Part-4 बना देना इस क्वेश्चन का। तो इससे आपको दोनों क्वेश्चन मैंने करा दिए हैं। सो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद अगला क्वेश्चन करते हैं। तो स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 2 में देखते हैं क्या दिया है। A train 110 meters in length travels at 60 kilometer per hour. So train के बारे में दिया हुआ है आपको, ट्रेन की लेंथ दी हुई है 110 मीटर और स्पीड दी हुई है 60 kilometre an hour. In what time will it pass a man who is walking at 6 kilometre per hour in the same direction? So students इस बार जो ट्रेन है वो एक मैन को क्रॉस कर रही है, एक आदमी को क्रॉस कर रही है जो कि 6 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रहा है।
और जब भी दोनों चल रहे होते हैं तो क्वेश्चन में याद रखना हमेशा हमेशा वो ऑपोजिट डायरेक्शन या सेम डायरेक्शन कुछ ना कुछ आपको देंगे, तभी क्वेश्चन आगे हो पाएगा। ठीक है, 100% हर क्वेश्चन में आपको मिलेगा। सो स्टूडेंट्स, यहां पे आपको टाइम निकालना है कि वो ट्रेन उस आदमी को कितनी देर में क्रॉस कर लेगी। ठीक है, तो टाइम का अगेन फॉर्मूला बिल्कुल सेम है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। सो अलग-अलग करके मैं पहले डिस्टेंस निकालता हूं। देखिए डिस्टेंस क्या आएगा, यहां पर मैंने आपको बताया डिस्टेंस की जगह हमेशा लंबाई के बारे में बात होती है, और ट्रेन और आदमी दोनों के बीच में सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज है, दोनों में से कोई एक ही चीज है जो लंबी है, जिसके पास लेंथ है, जो कि ट्रेन। तो इसमें ज्यादा सोचने विचारने की जरूरत नहीं है आपको। क्या करोगे, जो ट्रेन की लेंथ है वही डिस्टेंस की जगह पुट कर देना। इतना क्लियर। दूसरी चीज स्पीड की बात होती है स्टूडेंट्स। अब स्पीड में तो दोनों की ही स्पीड आएगी क्योंकि दोनों चीजें चल रही हैं, लेकिन यहां पे ध्यान देने वाल-, वाली बात यह है कि दोनों में जो सेम डायरेक्शन है, दोनों उसी डायरेक्शन में जा रही है, एक ही डायरेक्शन में दोनों जा रही है। तो इस केस में जो स्पीड होती है स्टूडेंट्स वो क्या हो जाती है, माइनस हो जाती है। ठीक है, 60 माइनस 6 किलोमीटर पर आवर, तो क्या हो गया ये 54 किलोमीटर पर आवर। अब अगेन मुझे गोल्डन रूल अप्लाई करके मीटर पर सेकंड, यहां पे मीटर लिखा हुआ है तो इसको भी मीटर पर सेकंड में चेंज करना होगा। ठीक है, तो यहां पे क्या करूं स्टूडेंट, फाइव अपॉन एटीन कर देता हूं, और मुझे पता है 18 और 54 3 से डिवाइड हो जाता है, तो 315 मीटर पर सेकंड। ठीक है, तो 18 थ्री क्या होता है, 54 होता है, तो यहां पे आ गया 15 मीटर पर सेकंड। फॉर्मूले में पुट करेंगे और आंसर निकाल देते हैं। तो यहां आप देख सकते हैं डिस्टेंस की जगह 110 आ गया और डिवाइडेड बाय मैंने यहाँ पे चलिए 15 कर दिया, चलिए सीधा सीधा ही लिख देते हैं, यहाँ पे 15 हो गया। इसको काटिए, पहले 5 से काटते हैं, 5 2 10 अगेन 2 और 5 3, तो 22 अपॉन 3 आ गया। चलिए डिवाइड करते हैं, 3 के टेबल में 7 बार में 21 आता है, माइनस करो एक बचा अपॉन 3 सेकेंड्स। सो स्टूडेंट्स जो ट्रेन है वो आदमी को seven whole one by three seconds में क्रॉस कर लेगी। आई होप ये चीज क्लियर है। स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर एक और क्वेश्चन कर लेते हैं। तो स्टूडेंट्स बढ़ते हैं क्वेश्चन 3 की तरफ। A train 100 meter long moving at a speed of 50 kilometer per hour crosses a train 120 meter long coming from opposite direction in 6 seconds. So students देखिए इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, यहां पर है तो दो ही ट्रेन और जो कि एक दूसरे को ऑपोजिट डायरेक्शन में क्रॉस कर रही है। तो पहली ट्रेन की लेंथ जो दी हुई है वो 100 है और उसकी स्पीड दी हुई है 50 किलोमीटर पर आवर, लेकिन दूसरी ट्रेन की जो लेंथ दी हुई है वो 120 मीटर है, लेकिन इसकी जो स्पीड है वो नहीं दी, लेकिन बता रखा है कि ऑपोजिट डायरेक्शन से आ रही है। ठीक है, और दोनों एक दूसरे को क्रॉस कर रही है 6 सेकंड्स, तो इस बार टाइम दे दिया।
तो क्या पूछा होगा क्वेश्चन में, सोचो भाई, सेकंड ट्रेन की जो लेंथ है, सॉरी जो स्पीड है सेकंड ट्रेन की, वो पूछी होगी, क्योंकि लेंथ तो दे ही रखी है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ऐसे क्वेश्चंस में बिल्कुल सेम फंडा रहेगा, बस इतना याद रखना, जहां पर अभी हम स्पीड वगैरह प्लस या माइनस कर रहे थे वहां पे एक चीज हमको दी हुई है, तो दूसरी चीज हम x मान लेंगे, बाकी सारा कॉन्सेप्ट सेम रहेगा। आगे जाके फॉर्मूले में पुट करेंगे तो हमारी इक्वेशन बन जाएगी, उसको सॉल्व करना होगा। आइए देखते हैं स्टूडेंट्स, तो यहां पर मुझे निकालना क्या है। सबसे पहले देखिए यहां पे मुझे स्पीड निकालनी है। स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है। मैंने आपको कई बार बताया, कोई सा भी फॉर्मूला लगा लो, भले ही इस क्वेश्चन में distance is equal to speed multiply by time भी लगा दोगे तो वैल्यू पुट करके आपका आंसर सेम ही आएगा, ठीक है ना। तो ऐसा कोई जरूरी नहीं है, लेकिन ये सीधा सीधा करने के लिए, कंफ्यूज नहीं होने के लिए इसलिए लगाया, ठीक है। अच्छा, यहां पर डिस्टेंस तो मैं बड़े आराम से निकाल सकता हूं, क्यों? क्योंकि दोनों ट्रेन के पास लेंथ है और क्वेश्चन में लेंथ हमको दी हुई है, तो दोनों ट्रेन की जो लेंथ है वो प्लस कर देता हूं, हंड्रेड प्लस वन ट्वेंटी, तो स्टूडेंट्स ये हो गया टू ट्वेंटी मीटर। तो डिस्टेंस की जगह तो आ गया मेरा आधा काम खत्म। स्पीड की बात करते हैं। स्पीड जो कि दोनों ट्रेन की होनी चाहिए किसमें, मीटर पर सेकंड में होनी चाहिए, है ना। तो देखो पहली ट्रेन की तो फिफ्टी दी हुई है, दूसरी ट्रेन की मैं एक्स मानूंगा, लेकिन मैं क्या करता हूं स्टूडेंट्स, पहले ही इसको मीटर पर सेकंड में चेंज कर लेता हूं, ठीक है ना, पहले ही कर लेना इसको इस बार। तो इस बार देखो मीटर पर सेकंड में चेंज करेंगे तो फाइव अपॉन एटीन हो गया, ये टू से कट जाएगा, ये ट्वेंटी फाइव हो गया और ये नाइन हो गया। So students twenty five five one twenty five upon nine metre per second हो गया। ये तो पहली ट्रेन की स्पीड है। दूसरी ट्रेन की स्पीड तो हमको निकालनी है, तो स्टूडेंट्स वो हो जाएगा एक्स, और देखो एक्स को भी मीटर पर सेकंड में ही मान लेना, तो इसको चेंज करने की जरूरत नहीं है आपको, एक्स तो हम कुछ भी मान सकते हैं ना। तो जो हमारा आंसर आएगा ना मीटर पर सेकंड में ही आएगा, इतना याद रखना, ठीक है। देखो हमने एक्स किसमें माना है, मीटर पर सेकंड में, ताकि यहां पर हमको चेंज ना करना पड़े। तो हमारा आंसर किसमें आएगा, मीटर पर सेकंड में ही आएगा। सो स्टूडेंट्स जब मीटर पर सेकंड में आंसर आए तो क्वेश्चन में देखो ऑप्शन किसमें दे रखे हैं, किलोमीटर पर आवर में, कोई बात नहीं, आंसर मीटर पर सेकंड में आएगा ना, बाद में चेंज कर लेंगे, ठीक है, लेकिन याद रखना, भूल मत जाना। चलिए सो स्टूडेंट्स यहां पर अब मैं वैल्यूज पुट करता हूं। अच्छा एक और चीज मैं भूल गया कि स्पीड को प्लस करना है माइनस करना है, कौन बताएगा? क्या लिखा है यहाँ, ऑपोजिट डायरेक्शन, मतलब सामने से आ रही है, तो भाई जाहिर सी बात है स्पीड को प्लस करना है, तो one twenty five upon nine plus x इतना जो है वो आपको स्पीड की जगह पुट कर देना, मतलब इस जगह पुट कर देना, ठीक है। अच्छा क्या है और भी कुछ दिया हुआ है? बिल्कुल दिया हुआ है, इस बार तो टाइम भी दिया हुआ है सिक्स सेकेंड्स। क्या दिया हुआ है टाइम? सिक्स सेकेंड्स, तो ये भी लिख दिया। तो जो जो पुट करना है ना वो मैंने यहां पर लिख दिया है, तो आप ये पुट कर देना डी की जगह, ये एस की जगह और ये टी की जगह। चलिए करना शुरू करते हैं। तो एस की जगह तो स्टूडेंट्स one twenty five upon nine plus x put कर दिया मैंने, डी की जगह क्या करूंगा टू ट्वेंटी पुट करूंगा, और टी की जगह क्या करूंगा सिक्स पुट कर देते हैं।
इतना क्लियर है? सिंपल लगा यहाँ तक, ठीक है। अब इसको सॉल्व कैसे करें? चलो पहले जो कट रहा है उसको काट लेते हैं स्टूडेंट्स। ये देखो, ये थ्री आ गया यहाँ पे और ये एक सौ दस आ गया, इन दोनों में से कोई कट नहीं रहा। लेकिन हमको ये पता है कि अगर मैं इसको यहाँ पे भेजूँ तो माइनस जरूर होगा, तो x is equal to one hundred ten upon three minus one twenty five upon nine. अब क्या करेंगे, एलसीएम लेना पड़ेगा। सो एलसीएम आ गया नाइन, तो ये थ्री यहाँ पे थ्री, ये वाला नंबर मल्टीप्लाई होगा थ्री से, माइनस वन ट्वेंटी फाइव। इतना क्लियर? अब क्या करना है स्टूडेंट्स, इनको माइनस कर दीजिए, क्या आएगा, टू हंड्रेड फाइव आ जाएगा। दो सौ पाँच आ रहा है या नहीं आ रहा? बिल्कुल आ रहा है दो सौ पाँच। तो x is equal to two hundred five upon nine आ गया। ये हमारा क्या आया, मीटर पर सेकेंड में सेकेंड ट्रेन की जो स्पीड थी वो आ गई है, जो हमने मानी थी, देखो, लेकिन मीटर पर सेकेंड में निकालना किसमें, किलोमीटर पर आवर में। बस आपको क्या करना है, किलोमीटर पर आवर में निकालने के लिए इसको अठारह बटा पाँच से मल्टीप्लाई कर देना है, तो किलोमीटर पर आवर में आ जाएगा। सो जल्दी से कर लेते हैं। ये हो गया टू और फाइव से काटोगे तो ये हो गया forty one, forty one multiply by two क्या होता है स्टूडेंट्स, eighty two kilometre per hour. So हमारा जो आंसर है ऑप्शन नंबर वन है। कैसा लगा क्वेश्चन? मुश्किल नहीं है, प्रैक्टिस अभी की नहीं है आपने, पहली बार पढ़ रहे हो इसलिए लग रहा है। सो स्क्रीनशॉट लेंगे, उसके बाद होमवर्क। सो स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर फोर मैंने आपको होमवर्क के लिए दिया है, इसको अच्छे से पढ़िए, समझिए और जो भी आंसर आपका आता है उसको कमेंट बॉक्स में मेंशन करके चेक कराइए। सो स्टूडेंट्स यहाँ पे खत्म करते हैं हमारा Trains का Type 2 का पहला पार्ट। इसके ऊपर एक और पार्ट लेके आऊंगा जिसमें कुछ और प्रैक्टिस क्वेश्चंस करेंगे और जो कि Type 2 से ही रिलेटेड होंगे। सो बहुत जल्द मिलते हैं अपने अगले पार्ट में students. Till then take very good care of yourselves, have a nice time, God bless you, bye bye.